बलरामपूर से बड़ी खबर आ रही है बम के धमाके से तहला बलरामपूर धमाके में कई मकान में आई दरार जमीन में कई फिट हुआ गड़ा बलरामपूर से बड़ी खबर आ रही है बम के धमाके से तहला बलरामपूर धमाके के बाद ग्रामपूरो के लगा जमावड़ा सूचना पर पहुची भारी पुलिस वर्ल घटना में जाच में जुटी धमाके से कई मकान में आई दरार कई फिट हुआ गड़ा गुड़ो धुनिया के सोचाले पर धमाका घटना अस्थर पर जाच में जुटी यससभी पुलिस भारत नेपाल सीमा वर्ती थाना हरया सदगरवा ग्राम गोगोली का मामला सूचना पर एडिशनल स्पी सीओ थाना हरया सदगरवा एस सो अला पुलिस एससभी घटना अस्थर पर मोजूद इसको टीम लेकर के जाच में जुटे घटना का लगाया जा रहा है पता थमा के बाद ग्रामिडों का लगा भारी भीड ग्रामिडों ने बताया कि 9 बजे की घटना लगबग 2 किलो मीटर घटने की आवाज अवाज आये और आने के बाद मोगा पिर देख भाल की उसके बाद में उने बताया इसको इस सुचना हमको तो नहीं पिये लेकिन हम आवाज सुने तो हम लोग भी चले आया यहां और पहुंचे उसके बाद में इसके कारवाई पिया जाएगा तो हम लोगें साथ बंब के लाओ और बावी कोई की शोटक है ही नहीं इतना ज्यादा भी शोटक हुआ इसके दर्वाजा सब पूट गई है उन्होंने कहा जिरोगा जी में बताया कि जो हो सकता हां कि बंबना हो साहित तातार तस्तो बोला धरे हो एक साथ अब आज इक ही बार आया है यह कब की घटना है यह उई सामको जो है नो क्यास पार आती हम लोग अपने घरे लेटा रहें तो बहुत बड़ा बलास्ट भवा तो हुआ जब मीडिली स्कूल के रेपास मां हम निकरें जूरियल हाई स्कूल है मरे उठे तो हुआ तक के के डॉंगों सब्सूट के पड़ा रहें बहुत बड़ा बलाफ्ट रहा कम से कम 15 से 20 किलोमेटर रहें के अवाजगा है सिपूरा तक आदमी आया है देख रहे हैं अच्छा आई कोनों आपसान चीज नहीं रहा कि आपसान चीज रहा कर वोला वोला हो तो तो ज्यादा आज आश्रम के पास दगा चाहत गुद्डू के घरनों के ताहां रहते हैं गुगोली कला रहते हैं साहम नगी राजार इसी पास में कितने बजे के गठना है नौ बच्टे आठ मेर पका है अना चेत्र हरयय के ग्राम गुगोली कला में कल एक स्पोर्ट की सूचना प्राप्त मौके पर ठाने के टीम गई वहाँ पर ये पाया गया कि एक गठती जिसका नाम गुद्डू धुनिया है उसके घर में शौचाले का जो सेप्टिक टैंक है उसके उपर जो सौचाले बना हुआ है उसमें वो छतिग्रस्थ है उसमें ही विस्पोर्ट हुआ है इसमें मेरे द विस्पोर्ट के दोरह हलांकि किसी प्रकार के विस्पोर्ट को डिटेक्ट नहीं किया गया है और एंसिक्स के टीम के दोरह मौके से सैंपल्स कलेक्ट किया गया है जिस पर जाच की जा रही है